हेलो दोस्तों, ऑनलाइन स्टडी पॉइंट में आपका स्वागत है। और दोस्तों, हमारा जो आज का टॉपिक है उसमें हम डिस्कस करने वाले हैं भारत के पर्वत यानी कि माउंटेन्स ऑफ द इंडिया। पहले भी एक वीडियो बनाया है जिसमें माउंटेन्स ऑफ द वर्ल्ड यानी कि जो वर्ल्ड मतलब जो विश्व के पर्वत हैं वो उसमें डिस्कस किए हैं। साथ ही साथ उसमें भी कुछ क्वेश्चंस हैं इंडियन माउंटेन्स के। बट आज का जो वीडियो है टोटली फोकस्ड है on the mountains of the India. काफ़ी ज़्यादा सिग्निफिकेंट टॉपिक है, हर एक एग्जाम में लगभग क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सारे ही प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ उनसे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिनसे क्वेश्चन बनने की जो है प्रोबेबिलिटी होती है वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अगर पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, और वीडियो की जो पीडीएफ है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो देखिए समटाइम्स इनमें तो जो है आंसर क्या होगा, गॉडविन ऑस्टिन होगा, ठीक है। इनमें जो दी हुई है सबसे ऊंची कौन सी है, गॉडविन ऑस्टिन है, जिसको क्या भी बोलते हैं, के टू बोलते हैं, जो कि कहाँ है, काराकोरम रेंज में है, ठीक है। काराकोरम रेंज में लोकेटेड है और इसकी जो हाइट है वो eight six double one metre है, ठीक है। ये हम याद रखेंगे। लेकिन अगर क्वेश्चन आता है <clears throat> कि what is the highest peak of India, तो अगर ऑप्शन में गॉडविन ऑस्टिन होगा, के टू होगा, तो हम वो आंसर लगाएंगे, और अगर के टू नहीं है तो कंचनजंगा लगाएंगे। बिकॉज जो के टू है, जो इलीगली पाक ऑक्यूपाइड जो कश्मीर है, ये वहाँ पर लोकेटेड है, इसलिए समटाइम्स जो है ऑप्शन में नहीं दिया जाता, लेकिन it is the part of India, इसलिए ये जो है वो हाईएस्ट पीक है इंडिया की। तो अगर ऑप्शन में गॉडविन ऑस्टिन आएगा तो गॉडविन ऑस्टिन लगाएंगे, लेकिन अगर ये नहीं दिया जाता है और पूछ लिया जाता है कि हाईएस्ट पीक ऑफ इंडिया क्या है, तो आप क्या लगाएंगे, कंचनजंगा लगाएंगे। और हम बात करें कंचनजंगा की, जो it is located in the border of Sikkim and Nepal, हम कहेंगे कि ये कहाँ पर है, सिक्किम में है, और इसकी जो हाइट है कितनी है, eight five eight six metre है। और हम बात करें the highest peak of the world, तो वो क्या है, माउंट एवरेस्ट है। इसकी जो हाइट है क्या है, eight eight four eight metre, या फिर अब बढ़ के इसको बढ़ा दिया गया है, मतलब इसकी जो बढ़ गई है हाइट वो कितनी है, eight eight five zero metre. Next question देखते हैं, हिमालय का पाद प्रदेश या फिर फुटबॉल नहीं, फुट हील्स होगा ये, फुट हील्स ऑफ हिमालय किसको बोला जाता है? काफ़ी पूछा जाता है ये क्वेश्चन और बहुत कॉमन क्वेश्चन है। जो शिवालिक रेंज है, बिकॉज ये सबसे लास्ट में लास्ट रेंज है, इसको क्या बोला जाता है, फुट हील्स ऑफ हिमालयाज़ भी बोला जाता है। हम बात करें रेंजेस की तो मेनली जो हिमालयाज़ हैं तो वो चार पार्ट में है। सबसे पहली जो रेंज आती है वो आपकी ट्रांस हिमालय है, फिर इसके बाद जो आती है आपकी ग्रेट हिमालय है, फिर लेसर हिमालय, और एट लास्ट जो आती है वो शिवालिक हिमालय, जिसको आउटर हिमालयाज़ भी बोलते हैं, इसलिए it is the foot hills of the Himalayas, ठीक है।
तो आगे बढ़ने से पहले सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो कि मैं आपसे रोज़ बोलती हूँ, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है please do subscribe the channel और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नंदा देवी है। तो नंदा देवी जो है पीक है कौन से स्टेट में लोकेटेड है इंडिया के? तो ये कहाँ पर है? ये उत्तराखंड में है, ठीक है, उत्तराखंड में है। और हम देखें it is the twenty third highest peak in the world, okay. और जो highest peak of the world है वह क्या है? माउंट एवरेस्ट है, जो कि कहाँ पर है? नेपाल में है, ठीक है। और जो नंदा देवी है it is twenty third highest peak in the world और ये कहाँ पर है? उत्तराखंड में है। उत्तराखंड में ये कौन से हिमालयाज़ में है? तो जो कुमाऊं हिमालयाज़ हैं उत्तराखंड में, उनमें ये लोकेटेड है। इसकी जो हाइट है वो क्या है? Seven eight one six metre है। और हम बात करें जो नंदा देवी नेशनल पार्क है, इससे क्वेश्चन पूछा गया है एक बार कि जो नंदा देवी नेशनल पार्क है उसको यूनेस्को की जो साइट है कब बनाया गया था? तो ये नाइनटीन एट्टी एट में यूनेस्को ने इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो है डिक्लेयर कर दिया था। किसको? नंदा देवी नेशनल पार्क को, ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, काली एवं सतलज नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक भाग स्थित है? ठीक है, कौन कौन सी रिवर्स की बात कर रहे हैं? काली रिवर और सतलज रिवर के बीच में जो है हिमालय का कौन सा पार्ट लोकेटेड है? तो ये कौन सा है? कुमाऊं हिमालय है। अभी हमने देखा कहाँ पर है ये, उत्तराखंड में है, ठीक है। और इसकी हाईएस्ट पीक कौन सी है? नंदा देवी है। साथ ही साथ और इम्पॉर्टेंट जो हम कहें इसमें पीक्स हैं जो कि कामेत, केदारनाथ, बद्रीनाथ एवं गंगोत्री, ये कहाँ पर हैं? तो कुमाऊं हिमालय में ही है। इसकी कुछ पर्वत चोटियाँ हैं ये, लेकिन हाईएस्ट कौन सी है? नंदा देवी है, ठीक है। और कहाँ ये कुमाऊं हिमालय कहाँ पर है? तो उत्तराखंड में है। इसके बाद अगर हम बात करें सतलज रिवर की, तो सतलज रिवर है, it is the tributary of Indus, ठीक है। इंडस के जो पांच ट्रिब्यूटरी है उनमें से ये एक है। और ये कहाँ से ओरिजिन होती है? तो जो मानसरोवर लेक है, मानसरोवर लेक के पास जो राकसताल लेक है, ठीक है, राकसताल जो लेक है वहाँ से इसका ओरिजिन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, काली एवं तिस्ता नदियों के बीच हिमालयाज़ का कौन सा जो है प्रादेशिक विभाग स्थित है? तो हिमालयाज़ का जो डिवीज़न किया गया है वो स्टेट वाइज भी इसका डिवीज़न किया गया है। प्रादेशिक जो है कौन सा भाग है, विभाग है जो काली एवं तीस्ता नदियों के बीच में है, ठीक है। तो वह कौन सा है? नेपाल हिमालयाज़, ठीक है। और हम बात करें जो तीस्ता और दिहांग नदी के बीच में जो हिमालयाज़ का पार्ट है वह कौन सा है? असम हिमालयाज़ हैं, ठीक है। और अभी हमने कुमाऊं, जो कुमाऊं हिमालयाज़ था उसकी बात की थी, कौन कौन सी नदी के बीच में था? वो काली और सतलज के बीच में था, ठीक है। और हम बात करें कि जो पंजाब हिमालयाज़ है तो ये कौन कौन सी? इंडस और सतलज के बीच में है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस हिमालय चोटी को सागर माथा कहते हैं? तो हिमालय की कौन सी चोटी है जिसको सागर माथा बोला जाता है? तो it is the Mount Everest which is the highest peak of the world, जो कि कहाँ पर है? नेपाल में है। और इसी को नेपाल में क्या भी बोला जाता है? तो सागर माथा के नाम से इसको नेपाल में जाना जाता है। हाइट मैंने आपको बताई है, दोनों आप याद रखिएगा, एट एट फोर एट साथ ही साथ eight eight five zero metre and it is the highest peak of the world. Next question देखते हैं, एडमंड हिलेरी तथा तेनजिंग नोर्गे द्वारा विश्व की सर्वोच्च पर्वत जो कि कौन सी है, माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहले किस वर्ष विजय प्राप्त की गई थी? तो ये दोनों थे जो कि सबसे पहले गए थे। कब पहुँचे थे ये? तो 1953 में, ठीक है। और हम बात करें एडमंड हिलेरी के, तो ये कहाँ के थे? न्यूजीलैंड के थे। और जो ये तेनजिंग नोर्गे थे तो ये कहाँ के थे? नेपाल के थे। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मई यानी कि उनतीस मई उन्नीस सौ तिरपन को ये पहुँचे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नंदा देवी चोटी है। तो अभी मैंने आपको बताया था नंदा देवी किस स्टेट में है, तो ये उत्तराखंड स्टेट में है and it is the twenty third highest peak in the world. तो ये कौन से हिमालयाज़ का भाग है? तो ये कुमाऊं हिमालयाज़ का भाग है। कुमाऊं हिमालय हमने देखे थे काली और जो सतलज रिवर है उसके बीच में ये लोकेटेड है, ठीक है। कहाँ पर? उत्तराखंड में। और जो नंदा देवी है उसकी height seven eight one six metre है। और जो नंदा देवी नेशनल पार्क है उसको यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया था इन 1988। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हिमालय पर्वत की एक श्रेणी अराकन योमा स्थित है। तो अराकन योमा जो है it is also the part of Himalayas, और ये कहाँ पर है? तो ये म्यांमार में है। बेसिकली जो है ये बाउंड्री फॉर्म करता है, सीमा का निर्धारण करता है भारत और म्यांमार के बीच में, ठीक है। और उसको रखाइन पर्वतमाला भी बोलते हैं। क्या? रखाइन पर्वतमाला भी अगर आता है तो ये भी किसका नाम है? अराकन योमा का नाम है। और इसकी जो हाईएस्ट पीक है वह क्या है? माउंट विक्टोरिया, ठीक है। इसकी अराकन योमा जो माउंटेन है इसकी हाईएस्ट पीक क्या है? Mount Victoria. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जम्मू कश्मीर में स्थित निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों का पूर्व से पश्चिम की ओर क्रम होगा। तो ये जो पर्वत श्रेणियाँ हैं हिमालयाज़ की, जो कि कहाँ पर हैं? जम्मू कश्मीर, जो कि अब हमारी यूटी बन गया है, पहले ये स्टेट हुआ करता था, ठीक है। अब जो है इसमें से दो यूटी बना दी गई हैं, एक लद्दाख बना दिया गया है और एक जम्मू कश्मीर बना दिया गया है। और ये कब किया गया है तो डेट भी आप याद रखिएगा, twenty sorry thirty first of October से ये जो है यहाँ पर लागू कर दिया गया था। और जो जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वह कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू हैं। इसके बाद जो लद्दाख है उन वहाँ के जो गवर्नर हैं वह कौन है? आर के माथुर है। और जम्मू कश्मीर में जो है कितने डिस्ट्रिक्ट है करेंटली? तो ट्वेंटी जो हमारी नई यूटी है, और जो लद्दाख है उसमें कितने हैं? दो हैं सिर्फ, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पहले पूछा गया था कि इनका जो है ऑर्डर हमको बताना है ईस्ट से वेस्ट का। तो सबसे पहले हम देखते हैं काराकोरम, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं, मतलब इसी में जो है कौन सा हाईएस्ट पीक लोकेटेड है, तो के टू, ठीक है, के टू जिसको हम हाँ हाईएस्ट पीक ऑफ इंडिया भी कह सकते हैं। अगर ऑप्शन में के टू नहीं आता है तो आपको कंचनजंगा लगाना है। It is the second highest peak of the world also, ठीक है। Eight six double metre double one metre जो है इसकी हाइट है। इसके बाद जो आता है वो कौन सी लद्दाख श्रेणी आती है, ठीक है, जो कि सिंधु एवं श्योक जो रिवर है इन दोनों के बीच में है, ठीक है। इसके बाद जो आता है जास्कर आता है, जो कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख दोनों में ही है। फिर एट लास्ट जो आता है आपका पीर पंजल श्रेणी आती है, जो कि हिमाचल प्रदेश एवं जम्मू कश्मीर में है, ठीक है। तो ऑर्डर क्या होगा हमारा, सबसे पहले थर्ड, ठीक है, फिर फोर्थ, ठीक है, फिर कौन सा आएगा हमारा फर्स्ट आएगा, और इसके बाद जो सबसे लास्ट है वह कौन सा सेकंड है, यानी कि थ्री फोर्थ फर्स्ट और सेकंड हमारा आंसर होगा। तो ये हम देख लेते हैं, जो सी वाला है वो हमारा आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कुल्लू घाटी निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है। तो दोस्तों जो कुल्लू वैली है, ठीक है, आपको करना क्या है, अगर हुआ तो जितने भी इंपॉर्टेंट वैलीज़ हैं उन पर जो वैलीज़ और पासेज हैं, इफ़ यू वांट कि उस पर एक हम पर्टिकुलर वीडियो बनाएं तो आप कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताइएगा। साथ ही साथ जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं तो वो तो हम डिस्कस कर ही लेते हैं। तो जो कुल्लू वैली है किस कौन कौन सी श्रेणियों यानी कि कौन कौन सी रेंजेस के बीच में लोकेटेड है, तो किस किस के बीच में है, धौलाधार रेंज और जो पीर पंजाल रेंज है, तो ये कहाँ पर है, हिमाचल प्रदेश में है। कौन, कुल्लू वैली या फिर कुल्लू घाटी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में सबसे प्राचीन वलित पर्वतमाला कौन सी है? बहुत पूछा जाता है क्वेश्चन और काफ़ी इजी क्वेश्चन है। जो अरावली है it is the oldest mountain range in the world और इवन इन दी इंडिया ऑल्सो, ठीक है। और ये कहाँ से कहाँ तक स्ट्रेच्ड है, तो हम ये देखें गुजरात में अहमदाबाद से लेकर दिल्ली में जो जगह है मजनू का टीला जिसको बोला जाता है, वहाँ तक ये स्ट्रेच है लगभग 692 किलोमीटर। और इसकी जो हाईएस्ट पीक है वो कौन सी है, गुरु शिखर है, ठीक है। Guru Shikhar is the highest peak of the Aravalli. और जो भील जनजाति है वो अरावली के आसपास जो है निवास करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? तो मैंने आपको बताया जो गुरु शिखर है it is the highest peak of the Aravalli. इसकी जो हाइट है 1722 मीटर है अप्रॉक्स, जो कि राजस्थान के सिरोही ज़िले में है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि अरावली का जो मोस्ट ऑफ द पोर्शन है वो कहाँ पर है, राजस्थान में लोकेटेड है, ठीक है। और ये कौन सी रेंज में है, तो हम बात करें माउंट आबू में जो है हाईएस्ट पीक लोकेटेड है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पश्चिमी घाट क्या है? ठीक है, तो पश्चिमी घाट का फॉर्म पूछा गया है, जो हमारे वेस्टर्न घाट है वो क्या है? एक भ्रंश कगार, ठीक है, यानी कि फॉल्ट लेज, ये जो है क्या है? फॉल्ट लेज है। इसके बाद हम बात करते हैं तो हाईएस्ट पीक की बात अगर की जाती है, ये भी क्वेश्चन पूछा पूछा जाता है कि which is the highest peak of the Western Ghat. तो जो अनाईमुडी है, Anamudi it is the highest peak of the Western Ghat as well as the South India. तो दोनों क्वेश्चन अलग अलग हैं, लेकिन आंसर जो है सेम है। अगर पश्चिमी घाट की पूछी जाती है हाईएस्ट पीक तो भी अनाईमुडी है, और साउथ इंडिया की पूछी जाती है तब भी क्या है, अनाईमुडी है। इसकी हाइट याद रखिएगा, हाइट कभी पूछी नहीं जाती है एग्जाम में, बट जो अदर पीक्स हैं उनसे डिस्टिंगाइज करने के लिए हम इसको याद रख सकते हैं। 2695 मीटर जो है इसकी हाइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस पर्वतमाला को सह्याद्री नाम से भी जाना जाता है? तो जो पश्चिमी घाट है इनको क्या भी बोला जाता है? सह्याद्री भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रायद्वीपीय भारत में उच्चतम पर्वत चोटी है। ठीक है, तो मैंने अभी आपको बताया है कि जो साउथ इंडिया है उसकी भी हाईएस्ट जो है पीक क्या है, अनाईमुडी है, जिसकी की हाइट जो है 2695 मीटर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट यानी कि ईस्टर्न घाट और जो वेस्टर्न घाट है पर्वत श्रेणियों का सम्मिलन स्थल है। तो इनका जो मीटिंग पॉइंट है वो कहाँ पर है? तो मीटिंग पॉइंट पर जो लोकेटेड है वह कहाँ है? नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं। ठीक है, जो कि कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। और जो इसकी जो हाईएस्ट पीक है नीलगिरी पर्वत की, तो वो क्या है? दोदा बेटा है। ठीक है, ये भी पूछा जाता है, नीलगिरी पर्वत की जो हाईएस्ट पीक है वो क्या है? दोदा बेटा है। इसकी जो हाइट है two six three seven metre है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के सबसे दक्षिणी भाग में स्थित पहाड़ियाँ निम्न में से कौन सी हैं? तो इसके लिए तो बेसिकली हमें क्या स्टेट पता होना चाहिए, उसके अकॉर्डिंग हम बता सकते हैं। तो जो नीलगिरी है वो कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। Cardamom is in Kerala. Palani जो है ये भी कहाँ है? तमिलनाडु में है। और जो अन्नामलाई है ये तमिलनाडु में है और इसका कुछ पोर्शन जो है केरल में भी है। तो सबसे जो सदर्न मोस्ट इनमें से हम माउंटेन कहें, पहाड़ी कहें, तो वह कौन सी होगी? कार्डेमम होगी, क्योंकि ये टोटली लोकेटेड है इन द केरला. बाकी ये दोनों जो हैं तमिलनाडु में और उसका कुछ पोर्शन केरला में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी का सर्वोच्च शिखर है। तो जो ईस्टर्न घाट है इसकी जो हाईएस्ट पीक है वो क्या है? जिंदागढ़ा है। ठीक है, 1690 मीटर, जो कि कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में है। इसकी हाईएस्ट पीक है। समटाइम्स किसी किसी बुक में आपको महेंद्रगिरी मिल जाएगा कि ईस्टर्न घाट की जो है हाईएस्ट पीक महेंद्रगिरी है, लेकिन आप गूगल करके जो है दोनों की हाइट को जो है मैच कर सकते हैं। उसकी हाइट इतनी नहीं है, कम है इससे, इसलिए जो highest peak of Eastern Ghat है, पूर्वी घाट पर्वत की जो सर्वोच्च शिखर है वह कौन सी है? जिंदागढ़ा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गिरनार पहाड़ियाँ कहाँ स्थित हैं? तो गिरनार की पहाड़ियाँ हैं, बहुत सिंपल है याद करना, Gujarat, G for Girnar and G for Gujarat में ये लोकेटेड हैं। गुजरात का जो स्टेट है उसके जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट में ये आपको मिलेंगी। और जो जैन हमारा रिलीजन है, जैनों का ये बहुत ज़्यादा एक सिद्ध क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गारो खासी और जयंतिया पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित हैं? तो जो गारो खासी और जयंतिया है कौन से स्टेट में है? मेघालय में है, ठीक है। जो हमारी सेवन सिस्टर्स जिनको बोला जाता है, नॉर्थ ईस्ट की जो सेवन सिस्टर स्टेट हैं, जो राज्य हैं, उनमें से एक है मेघालय, और इसी में गारो खासी और जयंतिया। इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है कि ये जो है हिमालयाज़ का पार्ट है, तो ये हिमालयाज़ का पार्ट नहीं है। जो दक्षिण का पठार है, यानी कि हमारा जो सदर्न प्लेट्यू है, उसका भाग है गारो खासी और जयंतिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी दक्षिण भारत की ऊंची चोटी है? तो ये मैंने आपको बताया है कौन सी है। अनाईमुडी जो है it is the highest peak of the South India, जो कि वेस्टर्न घाट में लोकेटेड है। इसकी जो हाइट है 2695 मीटर है, और ये जो है पश्चिम जो आपके घाट हैं, वेस्टर्न घाट है, उसकी भी हाईएस्ट पीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत एवं म्यांमार के बीच सीमा निर्धारण करने वाले तीन पर्वत श्रेणियां हैं। तो अराकन योमा तो हमने देख ही लिया, और इसकी जो हाईएस्ट पीक थी वो माउंट विक्टोरिया थी, ठीक है। इसका जो खासी और पटकाई जो है, ये तीनों ही जो है भारत एवं म्यांमार के बीच सीमा का निर्धारण करने वाली श्रेणियां हैं। निम्नलिखित पर विचार कीजिए। तो महादेव पहाड़ियाँ जो हैं कहाँ पर हैं? आपको एमपी में मिलेंगी। सह्याद्री किसको बोलते हैं अभी बताया था, वेस्टर्न घाट को। और सतपुड़ा जो है ये भी आ, का, इसकी हम बात करें सतपुड़ा की तो इसकी हाईएस्ट पीक जो है वो क्या है, धूपगढ़ है। ये बहुत पूछी जाती है एग्जाम्स में, highest peak of the Dhupgarh. तो हम देख लेते हैं क्वेश्चन क्या पूछा गया है, उपयुक्त का उत्तर से दक्षिण की ओर सही अनुक्रम क्या होगा? तो सही अनुक्रम जो इसका होगा वो क्या होगा, first, third and second. First जो है आपका महादेव जो टोटली एमपी में है, इसके बाद हमने बात की सतपुड़ा, इसकी जो हाईएस्ट पीक है क्या है, धूपगढ़ है। और फिर जो सेकंड है वेस्टर्न घाट जो हमारा साउथ में लोकेटेड है, और वेस्टर्न घाट की हाईएस्ट पीक जो क्या थी वह क्या थी, अनाईमुडी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। तो छोटा नागपुर प्लेट्यू ये काफ़ी जो है कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है कि हम बात कर रहे हैं पठार और फिर उसकी ऊंची पर्वत चोटी पूछ रहे हैं। बहुत रेयर जगह पे जो है आपको इसका आंसर मिल पाएगा, बट ये क्वेश्चन जो है एक बार पूछा गया है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। जो पारसनाथ है it is the highest peak of the Chota Nagpur plateau, जो कि कहाँ पर है, झारखंड में लोकेटेड है, ठीक है। और हम बात करें छोटा नागपुर प्लेट्यू तो ये मेनली झारखंड का जो एरिया है, इसके बाद कुछ और स्टेट जैसे कि उड़ीसा, वेस्ट बंगाल और छत्तीसगढ़ का भी कुछ पार्ट जो है वो छोटा नागपुर प्लेट्यू के अंदर आता है।
नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखते हैं, पाट भूमि पाई जाती है, यानी कि जो फ्लैट लैंड है वो मेनली कहाँ मिलती है हमको? तो ये छोटा नागपुर प्लेट्यू की जो लैंड है लैंड है वो क्या है? फ्लैट लैंड है, यानी कि पाट भूमि है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नर्मदा एवं तापी नदियों के मध्य स्थित है। तो सतपुड़ा जो रेंज है अभी हमने देखा जिसकी हाईएस्ट पीक क्या थी? धूपगढ़ थी। ये लोकेटेड है नर्मदा और तापी नदियों के बीच में। और हम बात करते हैं नर्मदा का जो ओरिजिन है कहाँ से होता है? अमरकंटक एमपी से होता है। और तापी का भी जो ओरिजिन है एमपी का सिटी है, सॉरी जो स्टेट डिस्ट्रिक्ट है बैतूल, और उसके अंदर एक सिटी है मुल्तई, जहाँ से जो है इसका ओरिजिन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? तो हमारी जो यूटी है अंडमान एंड निकोबार, इसकी जो हाईएस्ट पीक है वो कौन सी है? सैडल पीक है, ठीक है, जो नॉर्थ अंडमान आइलैंड में लोकेटेड है। कौन सी? Saddle peak. Seven three one metre जो है इसकी हाइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन से पर्वत हिमालय श्रृंखला का अंग नहीं है? तो अरावली हमने देखा था, ये इट इज़ द ओल्डेस्ट जो है माउंटेन है in the world as well as in the India also. और जो कुनलुन, काराकोरम और हिंदू कुश तीनों ही जो है पार्ट हैं किसका? हिमालयास का। कुनलुन की हम बात करें तो ये चाइना में है, और काराकोरम हमने देखा था it is located on the border of Pakistan, India और चाइना। और इसी में जो है के टू हमारा जो गॉडविन ऑस्टिन है हाईएस्ट पीक इसमें लोकेटेड है। और हिंदू कुश माउंटेन जो है वह कहाँ है? मेनली अफगानिस्तान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कुडाई कनाल किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? Kodaikanal is the city. तो इनमें से कौन सी जो रेंज है जिसमें ये लोकेटेड है, तो ये कहाँ पर है? पालनी में है, यानी कि तमिलनाडु। हमने देखा था पालनी कहाँ पर है? तमिलनाडु में है, ठीक है। और जो कोडाई कनाल है इम्पॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसको एक टाइटल दिया गया है जो कि एग्जाम से पूछा जाता है, it is known as the prince of hills, prince of hills stations इसको बोला जाता है कि इसको कोडाई कनाल सिटी। और ये किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो डिंडीगुल डिस्ट्रिक्ट जो है तमिलनाडु का, वहाँ पर ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में सबरीमाला स्थित है? सबरीमाला का नाम आपने बेसिकली सबने सुना होगा। इसके बाद तो ये कौन से स्टेट में है? तो ये केरला में है, ठीक है, केरला में है। और जो मंदिर सुना होगा आपने, सबरीमाला का जो मंदिर है तो वो पेरीनाथ जो विलेज है वहाँ पर ये लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हिमालय पर्वत श्रेणी निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? तो उत्तराखंड में हम देख चुके हैं कुमाऊं हिमालय, नंदा देवी, सिक्किम में हमारी जो हाँ कंचनजंगा लोकेटेड है, ठीक है। इसके बाद जो है ये पार्ट नहीं है किसका? उत्तर प्रदेश में हिमालयाज का कोई भी पोर्शन हमको नहीं दिखता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी कौन सी है? तो जो पूर्वी चोटी है हिमालयाज़ की सबसे ज़्यादा वो कौन सी है? नामचा बरवा, ठीक है, कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में। ये क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you.